हेलो दोस्तों, नो मोर चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक जो हम रोज़ एक आइटम पीते हैं जिसका नाम है चाय, उसके बारे में बताना चाहता हूँ कि क्या ये हमारे लिए नुकसानदायक है या लाभदायक है। तो आप ये मेरे को लगता है कि मेरी ये वीडियो देख के आप पहचान जाएंगे कि चाय हमारे लिए किस तरह से लाभदायक हो सकती है और किस तरह से नुकसानदायक हो सकती है। मोस्टली हम देखते हैं कि चाय हम अक्सर कहीं भी खड़े किसी भी जगह से ऐसी पी लेते हैं, हम ध्यान नहीं करते हैं, सिंपली बोल देते हैं हाँ जी भाई साहब चाय बना देना, वो आपके सामने चाय ले आता है और आप पी लेते हैं। आप नहीं देखते कि चाय कैसे बनी, चाय उसने कैसे बनाई या क्या किया, ना ही कोई इतना ध्यान देता है। और चाय को ना ही हम ऐसा लेते हैं कि कोई नुकसानदायक चीज़ है। सिंपली हमने इसको आज की डाइट दुनिया के अंदर इसको हमने अपनी एक डाइट का पार्ट ही बना लिया है कि डेली हमने चाय पीनी पीनी है, चाहे हम घर से पिएँ, अगर घर में नहीं है तो बाहर भी चाय तो हमने ज़रूर पीनी है, खाना भले ही हमारा मिस हो जाए। तो मैं आपको ये बताता हूँ कि चाय हमें कैसे पीनी चाहिए। चाय इतनी नुकसानदायक चीज़ नहीं है, लेकिन चाय को हम लोगों ने नुकसानदायक बना लिया है। वो कैसे कि हमारा जो बनाने का तरीका है चाय का, वो थोड़ा सा उसमें हमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा, मतलब उसके अंदर थोड़ा सा हमें चेंज लाना पड़ेगा। अक्सर हम देखते हैं जैसे हम बाहर से अगर चाय पीते हैं तो उसका तो मैं कहता हूँ क्या कहना, वो तो पता नहीं पुरानी चाय भी निकालता है कि नहीं, उबालते रहते हैं। ज़्यादा चाय को उबालने से क्या हो जाता है कि उसके अंदर से पॉइजनस सब्सटेंस निकलने शुरू हो जाते हैं। अब ये पॉइजनस सब्सटेंसेस जो होते हैं ये हमारे सारे अंदर के ऑर्गन की एफिशिएंसी को धीरे धीरे कम करते रहते हैं। टेम्परेली पे थोड़ी देर के लिए हमें लगता है कि चाय के अंदर क्या होता है कि कॉन्स्टिट्यूएंट जो मेन हम जिसके लिए पीना चाहते हैं चाय को, वो होता है उसके अंदर कफ़ीन। कफ़ीन से क्या होता है, हमारा सी एन एस स्टिमुलेट हो जाता है, हमारे दिमाग को थोड़ी ताजगी मिल जाती है और इसके अंदर थोड़े से एंटीऑक्सीडेंट मिनरल्स वगैरह भी होते हैं, उससे हमें क्या होता है थोड़ी ताजगी मिल जाती है। प्रॉब्लम ये रहती है कि जब हम इसको क्वांटिटी ज़्यादा ज़्यादा उबाल लेते हैं, मतलब बॉइलिंग, और इस दूसरा हमारा एक और प्रॉब्लम ये है कि हमारे लोग कहते हैं कि नहीं हम तो चाय नहीं पीते, हम तो दूध में पत्ती डाल के पीते हैं। ये एक और ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात है कि दूध में तो पत्ती बिल्कुल ही नहीं उबालनी चाहिए, क्योंकि दूध में पत्ती उबालने से जो उसका जो है एक फॉर्मेशन पॉइजन से एक लव टाइप का एक पॉइजन सब्सटेंस बनता है, वो ज़्यादा ही नुकसानदायक होता है। तो दूध को मैं बनाने का आपका तरीका बताता हूँ। सबसे बेस्ट जो डिप डिप चाय होती है वो एक सबसे बेस्ट तरीका है। आपने देखा होगा कि आजकल पोच मिलते हैं, tea बैग्स मिलते हैं, सिंपली वाटर बॉयल करिए, और उसमें एक टी बैग डालिए और उसमें साथ ही थोड़ा सा गर्म दूध ऐड करें और पी लीजिए। और जितनी शक्कर की मात्रा आप चाहते हैं उसमें मिला सकते हैं। कोशिश कीजिए कम ही पीजिए, बाकी आपकी जैसी इच्छा है आप पी सकते हैं। तो ये सबसे सेफ़ चाय है। इससे हमें क्या मिलेगा? सिर्फ कैफ़ीन मिलेगा और जितने अदर पॉइजनस सब्सटेंसेज हैं जो हमारी बॉडी को नहीं चाहिए और जो नुकसानदायक हैं, उससे हम बच जाएंगे। उसमें से जो हमें कैफ़ीन जो है उसमें सिर्फ जो है एक्सट्रैक्ट होके वो हमारे गर्म पानी के अंदर ऐड हो जाएगा, क्योंकि वो 50 डिग्री टेम्परेचर तक कैफ़ीन ऐड हो जाता है हमारी चाय के अंदर। उसके बाद जब हम उबालते रहते हैं उसका टेम्परेचर जब हाई होता रहता है तो उससे क्या होता है, उसके सारे जो अदर टैनिन्स और अदर पॉइजनस सब्सटेंसेस जितने भी होते हैं वो सारे निकलने शुरू हो जाते हैं और हमारी चाय के अंदर ऐड हो जाते हैं और उन्हें भी हमें पीना पड़ता है। तो मोस्टली आज के ट्रेंड में मैंने देखा है, मैं इस वीडियो को इसलिए दे रहा हूँ कि मोस्टली लोग कहते हैं कि नहीं बॉयल अच्छी होनी चाहिए, कच्ची चाय नहीं पीनी हमने। कच्ची चाय बिल्कुल नहीं होती। आप पानी को अच्छा उबाल लीजिए, दूध को अच्छा उबाल लीजिए, उसमें सिंपली डिप डिप डालिए और पी लीजिए, आप बिल्कुल सेफ रहेंगे। यही चाय आपके लिए अमृत बन जाएगी और आप एक कप की जगह दो कप पी लीजिए, कोई नुकसान नहीं करेगी। वही चाय एक आप आधा कप पीते हैं, जैसा कि मैंने बताया ओवर बॉइलिंग करके दो उबाले, तीन उबाले उबाला, चार बॉयल बार, पाँच बार बॉयल, छः बार बॉयल, वो उतनी ज़्यादा नुकसानदायक, चाहे उसकी क्वांटिटी आप कम भी लेंगे। अगर आप आज सर्दी के मौसम में थोड़ा चाय ज़्यादा पीना चाहते हैं तो मैं आपको कहूँगा कि आप चाय ज़रूर पीजिए, लेकिन बताए हुए इस तरीके के साथ, उसको बिना उबाले लिए, पत्ती को बिना उबाले। पत्ती को हमने कोशिश करनी है कि पानी में और ज़्यादा नहीं उबालना और दूध के साथ तो बिल्कुल नहीं उबालना। दूध के साथ तो उसको बस हमने सिर्फ उसके अंदर गर्म दूध मिक्स करना है। और ये इस तरह से चाय अगर हम पीते हैं तो हम सभी तरह के जो उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, जैसे हमारे लीवर किडनी के ऊपर आजकल बहुत इफ़ेक्ट होता है, हम केमिकल से जितना हो सके बचें। यही मेरा फरमान है सबके लिए कि हम जितना हो सके कम से कम केमिकल अपने अंदर लें, ताकि हमारे किडनी लीवर्स के ऊपर केमिकल का बर्डन कम हो और हम एक अच्छी लाइफ जी सकें। Thank you. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। किसी भी तरह का अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you for watching.